सिनीमा जगत में मलाइका अडूरा को 21 साल हो चुके हैं इतने लंबेर से में मलाइका ने खुद को बता और डांसर स्थापित किया फिल्म दिल से के छेया छेया गाने से मलाइका ने फिल्म इंडॉस्ट्री में कडम रखा इसके बार ढोलना माही वे अनार कली डिसको चली जैसी कई सुपर हिट फिल्मों पर इन्होंने अपने डांस का जलवा भी खेरा हाली में मलाइका ने अपनी नीजी जिन्गी को लेकर एक चैट शो में काफी खुल कर बाते की जिहानों ने नेहा धूपिया के चैट शो नो फिल्टर विद नेहा के साथ इस शो में काफी कुछ खुला से कियें मलाइका ने नेहा धूपिया के चैट शो में कहा शुरुवात में मुझे डर्क स्क्रिन कैटिग्री में रखा जाता था उस वक्त उन चीजों को लेकर काफी जादा भीदभाफ किया जाता था लोग डाक स्क्रिन और फेर स्क्रिन को लेकर काफी भीदभाफ करते थे इस चैट शो के दौरान मलाइका ने कई और खुला से किये मलाइका ने कहा कि प्रेगनेंसी के वक्त भी उन्होंने काम करना नहीं छोड़ा था और ठीक प्रेगनेंसी के बाद यानि डिलिवरी हो जाने के 40 दिन बाद ही उन्होंने काम करना शुरू कर दिया था इसके साथ साथ उन्होंने अपने लव अफेर को ले करके भी यहाँ पर जिक्र किया यानि कि यहाँ पर मलाइका अरजुन कपूर का जिक्र करना नहीं भूली जी हाँ अपने रिष्टे को लेकर मलाइका ने इशारो शारविका बता दिया कि किस तरीके से मलाइका और अरजुन के भी इच प्यार भरी नोग जोग होती है और साथी साथ मलाइका ने रिष्टे को ले करके अपने और अरजन कपूर के रिष्टे को ले करके भी यहाँ पर हिंट देते हुए ये खुलासा कर ही दिया है कि वाके में अब ये बहुत जल एक दूसरे के हो जाएंगे फिर में अंडस से प्रियांक का क्रिपो